Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin. आप सभी जानते हैं हाल ही में इस शो में हर्षद अरोड़ा की एंट्री हुई है दोस्तों, जो कि डॉक्टर सत्या अधिकारी का किरदार निभा रहे हैं। तो हर्षद अरोड़ा ने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ खुलासे किए हैं। अपर्णा कुमार, जिनके साथ लगभग उन्होंने चार साल बिताए, आखिरकार इस रिश्ते के टूटने की क्या वजह थी, तो हर्षद ने खुल के बात की है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, हर्षद अरोड़ा ने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में काफी कुछ साझा किया है, खासकर अपर्णा कुमार के साथ उनकी जो बॉन्डिंग रही, जो रिश्ता रहा। उनका कहना था कि लगभग चार साल उन्होंने एक साथ बिताए, वो साथ में रहते थे, लेकिन बहुत सारी ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, बहुत सारे डिफरेंसेस थे जिनकी वजह से ये रिश्ता आगे नहीं बढ़ पाया। और फिर हमें लगा कि शायद जिस डायरेक्शन में हम चीजों को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये चीजें उस डायरेक्शन में जा नहीं रही है, उस तरीके से हो नहीं रही है। तो हम लोगों ने सेपरेट होने का डिसाइड किया, अलग होने का डिसाइड किया। और यहाँ पे उन्होंने कहा कि अपर्णा कुमार के साथ मेरा बहुत ही अच्छा एक ब्यूटीफुल बॉन्ड रहा है, जब तक भी ये रहा बहुत ही खूबसूरत रहा, और हम जो है इसे एक मैरिज पर लाकर एंड नहीं करना चाहते थे, इसलिए हमने म्यूचुअली ये डिसाइड किया कि एक डिसेंट नोट पर इस रिश्ते को फिलहाल छोड़ देना चाहिए। सेम यहाँ पे अपर्णा कुमार ने भी दोस्तों इस पर पूरी डिग्निटी मेंटेन करके रखी इस रिश्ते में, क्योंकि उन्होंने चार साल बिताए हैं तो उन्होंने फिलहाल इस मैटर में चुप रहना ही बेहतर समझा है। और हर्षद ने ये भी बताया कि वो अपर्णा से मिले थे मायावी मलिंग के सेट पर, जहां पर वो एक माँ का किरदार निभा रही थी, उन्हीं की माँ का किरदार निभा रही थी। और उसके बाद दोस्तों साथ ही साथ पास्ट में ये भी खबरें आई थी कि हर्षद अरोड़ा जो है डेट कर रहे हैं त्रिधा चौधरी को, जो कि उनकी ही को स्टार है, दहलीज शो की को स्टार उनकी रही है, और वो दोनों भी साथ में नहीं है, वो दोनों भी अलग हो चुके हैं। हालांकि देखा जाए तो अब जो है हर्षद अरोड़ा, ये तो पास्ट की चीजें हैं, अभी प्रेजेंट में वो टॉप रेटेड शो यानी कि Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin का हिस्सा हैं और लगातार अपना हंड्रेड परसेंट दे रही हैं, जो कि लोगों को बेहद पसंद आ रहा है। क्या कुछ है आपको कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।